अगर आपके iPhone 6 या फिर 6s पे Storage Full हो गए हैं और या फिर बहुत ही कम स्टोरेज बचे हुए हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप अपने iPhone 6 और 6s पे स्टोरेज बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम सेटिंग्स पे जाएंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे, जनरल पे टैप करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ से चूज़ करना है आईफोन स्टोरेज। आईफोन स्टोरेज पे आने के बाद ऊपर आप देख पाएंगे कौन सा कैटेगरी सबसे ज़्यादा जगह कंज्यूम करके रखे हैं और यहाँ से आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आप देख पाएंगे कौन सा एप्लीकेशंस सबसे ज़्यादा जगह लेके रखे हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा सॉफ्टवेयर अपडेट जो है ज़्यादा जगह लेके रखे हैं। अगर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट की ज़रूरत है तो आप इसे अपडेट कर लें, अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप सिंपली इसे यहाँ से डिलीट कर दें। और बाकी सारे जो एप्लीकेशंस हैं यहाँ से आप चाहे तो एप्लीकेशन को डिलीट भी कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो, या फिर अगर आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं सिंपली आप एप्लीकेशन को टैप करके इसे यहाँ से ऑफलोड कर लें। और अगर दोबारा आपको इस ऐप की ज़रूरत पड़े तो यहाँ से आप इसे री इंस्टॉल भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने iPhone 6 और 6s पे स्टोरेज बना सकते हैं। ऐप्स के बाद सबसे ज़्यादा जगह कंज्यूम करके रखता है फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़। तो यहाँ से आप फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ पे आके चाहे तो इसे एक एक करके डिलीट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक एक करके डिलीट नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से आप निकल जाए और जाए फ़ोन के सेटिंग्स पे। आप अपने नेम बैनर पे टैप करें और यहाँ से टैप करें iCloud पे। अब आपको यहाँ पे टैप करना है फ़ोटोज़ पे और फ़ोटोज़ का जो सिंक है उसे आपको Turn Off कर लेना है। iCloud Photos के ऑप्शन को आपको इसीलिए Turn Off करना है कि आप जब अपने फ़ोटोज़ ऑप्शन में से फ़ोटोज़ और वीडियोज़ डिलीट करने जाएंगे आपके iCloud से भी ये सारे फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ डिलीट हो जाएंगे। और उसके बाद जो शेयर्ड एल्बम्स का ऑप्शन है उसे भी Turn Off कर दें। अब यहाँ से निकल जाए और उसके बाद फिर से जाए फ़ोटोज़ पे। अगर ऐसा है कि आपके आईफोन पे बहुत सारे फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ हैं और एक एक करके डिलीट करना बहुत ही मुश्किल हो जाएंगे, तो इसलिए आपको जो करना है आप सिंपली आपके फ़ोन को कंप्यूटर से कनेक्ट करें और उसका बैकअप ले लें। कंप्यूटर पे बैकअप लेने के बाद आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स पे जाएं, यहाँ से आपको जाना है जनरल पे। अब आपको थोड़ा सा नीचे जाना है और टैप करना है ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन ऑप्शन पे। अब आपको टैप करना है erase all contact and settings पे और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करके आप अपने आईफोन को पूरी तरह से फैक्ट्री डेटा एंड रीसेट कर लें। हमारे फ़ोन पे स्टोरेज का कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए हम इसे यहाँ से फैक्ट्री डेटा रीसेट नहीं कर रहे हैं। फैक्ट्री डेटा रीसेट करने से आपके फ़ोन के Storage Problem सॉल्व हो जाएंगे। उसके साथ साथ अगर कोई दूसरा प्रॉब्लम हो तो वो भी सॉल्व हो जाएंगे। उसके बाद आपको कंप्यूटर पे लिए हुए बैकअप में से अपनी ज़रूरत के हिसाब से फ़ोटोज़ और डेटास अपने फ़ोन पे मूव कर ले। आशा करते हैं हमारे ये वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अलविदा।